दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल और निये ने राजधानी दिल्ली में स्वतंतता दिवस की तैयारियों के बीच खुंकारातं की संगठन आयस-ायस मॉड्यूल का भांडा फोड कर एक Most Wanted आतंकी को गिरफतार किया है दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल ने राजधानी में स्वतंतता दिवस की तैयारियों के बीच खुंकारातं की संगठन इस्लामिक स्टेट मॉड्यूल का भांडा फोड कर एक Most Wanted आतंकी को गिरफतार किया है बताया जा रहा है कि उसके पास से एक हत्यार भी बरामत किया गया है रिजवान को दिल्ली से ही गिरफतार किया गया है गिरफतार आतंकी रिजवान अलीद दिल्ली के दरिया गंजिला का रहने वाला है और पूने मॉड्यूल का मुख्य संचालक है पिछले साल जुलाई 2023 में पूने पुलिस की राज़त से भागने के बाद से वे फरार चल रहा था नैसनल इंवेस्टिकेशन एजनसी एनाईए समेट देश की तमाम एजनसिया काफी समय से इसकी तलाश में जु गिरफतारी दिल्ली पुलिस स्पेशल सेल के लिए एक बहत बड़ी काम्यावी है दिल्ली पुलिस और नैसे समेट तमाम एजनसिया उससे पूछताच कर उसके आगे की प्लाइनिंग के बारे में जानकारी जुटाने के कोशिश कर रही है राद 11 बजे हुई गिरफतारी हत से कबजे से 30 बोर की एक स्टार पिस्टल और तीन जिंदा कार्तूस और दो मुबाइल फोन बरामत किये गए इस संबन्द में दिल्ली पुलिस के स्पेशल सेल थाने में एक मामला दर्च किया गया है बता दे कि कुख्या तातन की रिजवान पर दिल्ली मुंबाई गंबीर भविष्य बना रहे है आईए आपको सुनवाते रिजवान की मा का क्या कहना है लगरे इसके असे आफ गया था अच्वार अब धर गया क्या वाटा पूर्ड उसमें था तो क्या मुला अभी संपर्क में था वह या मुलग या है कि lot कर्पों अब आब निए था लर्या है ग। इसे नहीं से पजा आया है तो और न चोन आ ने से हम टाया है तो बच्चा था तो अच्छा आप लोग उसे लगाता है बाची थो रही तो यह वो वह प्र लगमी में जा रहे हूं प्रक्राइब जब पता ही नहीं तो पुलिस ने का था नहीं पूर भी देख लिया है तो तो हम पहाँ से देखते, वो तो केले भृष्डव मॉनु कें our जा रहा हूं और कोश से रहेगा ही और कोश समय का चाहिए मुह सुर्थ पाती मेरकूर।